आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ जो NEET एंड जेई में आप physics में 120 प्लस टू से 132 प्लस स्कोर किस तरह करेंगे। मैं आज इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ जो कौन सा चैप्टर से कितने क्वेश्चन पूछे जाते हैं और कौन-कौन से चैप्टर आपको पढ़ना है जिससे कि आपको 120 से 132 प्लस स्कोर physics में इजीली कर सकते हैं NEET के लिए। तो how to score physics 120 plus two 132 plus score NEET में आप किस तरह से कर करेंगे वो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ physics के बारे में। चलिए तो मैं आपको दिखाता हूँ। मैं आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ, देखिए यहाँ पे लिखा है physics 70 परसेंटेज वेटेज। मैं आपको 9 चैप्टर बताऊंगा जिससे आपको 132 प्लस स्कोर आप इजीली कर सकते हैं। बस आपको इतना ही चैप्टर पढ़ना है और ज़्यादा कुछ नहीं पढ़ना है। तो चलिए सबसे पहले देखते हैं, यहाँ पे देखिए लिखा है मॉडर्न physics से 4 क्वेश्चन पूछे जाते हैं। क्या कितना क्वेश्चन पूछे जाते हैं मॉडर्न physics से? 4 क्वेश्चन। आप लोग काउंटिंग करते जाइएगा जो कितना क्वेश्चन पूरा। उसके बाद दूसरा है हीट एंड थर्मोडायनेमिक्स, इससे भी 4 क्वेश्चन पूछे जाते हैं। उसके बाद नेक्स्ट है मैग्नेटिज्म, इससे 3 क्वेश्चन पूछे जाते हैं। उसके बाद नेक्स्ट चैप्टर है करंट इलेक्ट्रिसिटी, इससे 3 क्वेश्चन पूछे जाते हैं हर साल। उसके बाद नेक्स्ट सेमीकंडक्टर से 3 क्वेश्चन, उसके बाद ग्रेविटेशन से 2 question, ray and wave optics से 5 क्वेश्चन सबसे ज़्यादा इसी क्वेश्चन इस चैप्टर से पूछे जाते हैं, रे ऑप्टिक्स से 5 क्वेश्चन। उसके बाद 8 नंबर है S H M and wave से 3 से 4 क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और लास्ट है E M I and A C, जिससे 3 से 4 क्वेश्चन हर साल पूछे जाते हैं। तो यहाँ पे एक बार फिर देख लीजिए, बस आपको ये 9 चैप्टर पढ़ना है जिससे आप इजीली 132 प्लस स्कोर physics में बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हैं, 132 प्लस। और उसके बाद बायोलॉजी और केमिस्ट्री में आप इसी तरह आप करेंगे, केमिस्ट्री में 120, 132 प्लस और बायोलॉजी में आप वन थ्री ट्वेंटी या थ्री थर्टी इस तरह से कोशिश करेंगे तो आपको 600 से अबव <clears throat> नंबर आ सकते हैं।
तो physics के लिए यहाँ पे मैंने आपको बता दिया, जो मॉडर्न physics से चार क्वेश्चन आप ये चैप्टर पढ़ेंगे। उसके बाद हीट एंड थर्मोडायनेमिक्स पढ़ेंगे, जिससे चार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। मैग्नेटिज्म तीन क्वेश्चन, करंट इलेक्ट्रिसिटी पढ़ेंगे तीन, जिससे तीन क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और सेमीकंडक्टर से तीन, ग्रेविटेशन से दो, रे ऑप्टिक्स से पाँच, एस एच एम से तीन से चार और ई एम आई और ए सी से तीन से चार क्वेश्चन। तो यहाँ पे एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ। टोटल क्वेश्चन अगर हम देखें तो थर्टी होता है और थर्टी थ्री होता है, क्योंकि लास्ट में जो ये दो है क्वेश्चन है जिससे तीन से चार क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो इसको मिला करके आपको टोटल क्वेश्चन कितने होंगे, थर्टी टू थर्टी थ्री। अगर आप थर्टी क्वेश्चन करते हैं तो टोटल मार्क आपको वन ट्वेंटी प्लस आ सकता है। अगर आप थर्टी थ्री क्वेश्चन करते हैं physics में तो one thirty two plus score easily कर सकते हैं। तो मैंने आपको बता दिया, आपको अगर आपको physics में स्कोर 120 प्लस टू 132 प्लस करना है तो आपको जितने भी चैप्टर का मैंने नाम बताया वो चैप्टर आपको अच्छे से पढ़ना है और उसके फार्मूले सारे याद कर लेने हैं, तो आप ये स्कोर अचीव कर सकते हैं और इससे ज़्यादा भी कर सकते हैं। आप अगर इस नौ चैप्टर को अच्छे से पढ़ लेंगे और उसका फार्मूला याद कर लेंगे। अगर आपको मेरे से पढ़ना है ये नौ चैप्टर, तो मैं आपको मॉडर्न physics से शुरू करूंगा, जिससे चार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। मैं आपको शॉर्ट ट्रिक्स टिप्स दूंगा और सारे फार्मूले नौ चैप्टर का करवाऊंगा। तो अगर आपको मेरे से अगर आपको इसका वीडियो चाहिए तो आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, तो मैं आपको ये सीरीज स्टार्ट करूंगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। इसी तरह देखते रहिए। अगर आपको मेरा यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करें ताकि उनको भी पता चले।